ज़्यादा लगाने वाला प्रावधान है धारा छह, कि what may be transferred, क्या ट्रांसफ़र किया जा सकता है। हम थोड़ा सा पीछे आ गए हैं चूँकि धारा तैतालीस अभी हमें धारा तैतालीस जब हमने चर्चा की थी तब वहाँ आया था कि सिक्स के प्रावधानों को इसके साथ पढ़ेंगे। तो ये जानना ज़रूरी है कि what may be transferred, क्या अंतरित किया जा सकता है। तो किसी भी संपत्ति का अंतरण किया जाना एक सामान्य नियम है, मतलब एक सामान्य सा नियम है कि सारी चीज़ें अंतरित हो सकती हैं, सारी प्रॉपर्टियाँ अंतरित हो सकती हैं, ये सामान्य नियम है। इस पर कुछ रोकें लगी हुई हैं जो अलग अलग अधिनियम के माध्यम से, पर्सनल एक्ट के माध्यम से, टीपीए के माध्यम से लगाई गई है। तो साधारण रूप से आप ये जाने कि ये संपत्ति का मूल स्वभाव है कि वो अंतरित होना चाहती है। तो टीपीए भी कहता है कि सारी संपत्तियाँ, किसी भी किस्म की संपत्ति है, उसका अंतरण किया जा सकता है। ये मूल स्वभाव है। कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि इनमें से क्या अंतरित किया जा सकता है, तो हम सिक्स के प्रावधानों को दूसरे हिसाब से समझते हैं कि सिक्स के प्रावधान रोक लगाते हैं। नहीं, सिक्स धारा छह है वो अलाउ करती है कि क्या कहती है, जो पहली लाइन इसकी है कि किसी भी प्रकार की संपत्ति अंतरित की जा सकेगी। ये मूल नेचर है प्रॉपर्टी का कि वो अंतरण स्वीकार करती है, एलिनेशन उसका नेचर है। अब जो रोकें लगाई गई हैं तो टीपीए एक्ट ने रोक क्या लगाई है कि इस अधिनियम द्वारा या तत्समय प्रवृत्त किसी अन्य विधि द्वारा यदि रोक लगाई गई है अंतरण पर, तब नहीं अंतरित की जा सकेगी। सामान्य नियम धारा छह बताती है कि किसी भी प्रकार की संपत्ति को आप अंतरित कर सकते हैं। फिर रोक लगाई गई है कि इस अधिनियम द्वारा यदि किसी प्रॉपर्टी के अंतरण पर रोक लगा दी गई है या कोई लाभ प्रिवेल कर रहा है देश में और उस लाभ में रोक लगा दी गई है, उसके सिवाय बाकी हर प्रकार की संपत्ति को आप अंतरित कर सकते हैं। तो चार तरह से रोकें आपको मिलेंगी। एक रोक मिलेगी हिंदू लॉ में मिलेगी, एक मुस्लिम लॉ में मिलेगी, कुछ लोकल लॉ में रोक मिलेगी, और जो चौथी रोक लगाती है वो टीपी एक्ट लगाती है। तो प्रॉपर्टी के अंतरण पर चार अलग अलग जो लॉ है वो रोक लगाते हैं। जैसे हिंदू लॉ आप पढ़ें तो हिंदू लॉ में जो मंदिर का सेवायती होता है उसके पद को आप अंतरित नहीं कर सकते हैं क्योंकि हिंदू लॉ ने रोक लगा दिया है। इसी प्रकार आपको पार्सनर प्रॉपर्टी होती है जहाँ सहदायिकी संपत्ति होती है, उस सहदायिकी संपत्ति के भी अंतरण पर रोक लगा दी गई है। वो पार्सनल प्रॉपर्टी मतलब कि सहदायिकी संपत्ति है जो फैमिली से, फैमिली ट्री से एक से दूसरे के पास जाती है, उन संपत्तियों पर भी आसानी से अंतरण नहीं किया जा सकता, उन संपत्तियों के अंतरण पर भी रोक लगाया गया। जैसे कि ऐसे मुस्लिम लॉ में देखें तो मुस्लिम लॉ में जो वक्फ की प्रॉपर्टी होती है उस प्रॉपर्टी पर रोक लगाया गया है, जो मुतवल्ली का पद होता है उस पर रोक लगा दिया गया है। हम बात कर रहे हैं कहां कहां रोक लगाया गया है। तो हिंदू लॉ भी रोक लगाती है, मुस्लिम लॉ भी रोक लगाती है।
तीसरा जो इसमें रोक मिलती है वो मिलती है स्थानीय विधियाँ। स्थानीय विधियाँ जो कृषि के प्रयोजन से प्रॉपर्टी किसी को दी जाती है या कहें कि किसी पद को धारण करने के कारण आपको प्रॉपर्टी कुछ समय के लिए मिली हुई है, तो उस प्रॉपर्टी के भी अंतरण पर रोक लगाई गई है। जैसे आपको बंगाल में घाटवाल का अधिकार मिलेगा, तो जो घाटवाल है जब तक वो घाटवाल है उसको अधिकार मिला हुआ, जैसे उसका पद हट जाएगा तो प्रॉपर्टी चली जाएगी। इस दौरान जब वो घाटवाल है प्रॉपर्टी को अंतरित नहीं कर सकता है। तो बहुत सारी गाँव में जो चारागाह का प्रमुख होता है, चारागाह जिसके पास होता है, वो भी प्रॉपर्टी को अंतरित नहीं कर पाता। तो हम अदर देन टीपी एक्ट की बात कर रहे हैं कि हिंदू विधि, मुस्लिम विधि और कुछ लोकल लैंड है, ये अंतरण पर रोक लगाते हैं। टीपीए कहती है कि सारी प्रॉपर्टी अंतरित की जा सकती है, लेकिन कहती है कि यदि कुछ अन्य तत्समय प्रवृत्त अन्य विधियों द्वारा यदि रोका गया है किसी प्रॉपर्टी के अंतरण को, तब धारा छह के हिसाब से आप ना कहें कि अब अंतरण होगा। अब धारा छह ही कहती है कि तत्समय प्रवृत्त किसी विधि द्वारा यदि रोका गया अंतरण को, तो फिर उस प्रॉपर्टी का आप अंतरण नहीं कर पाएँगे। तो तीन विधियाँ हमें मिलती हैं, हिंदू विधि, मुस्लिम विधि और लोकल लैंड, कई सारे मिलेंगे। तो कहीं कहीं अंतरण पर रोक लगाई गई है, तो उनको ध्यान रखें, जहाँ अंतरण पर रोक लगाई गई है उन प्रॉपर्टियों का अंतरण नहीं हो पाएगा। हम मुख्य रूप से बात कर रहे हैं टीपीए एक्ट की। तो टीपीए एक्ट की जो धारा छह है वो दस अपवाद बताती है, उन दस अपवादों की चर्चा करती है, स्पेसिफिक दस अपवाद बताती है कि इन इन इंटरेस्ट को या इन इन प्रॉपर्टियों को आप अंतरित नहीं कर पाएँगे। तो उन दस अपवादों की चर्चा हम यहाँ पर बृहद रूप से करेंगे। तो कुल मिला के हमें चार अपवाद मिल गए। एक मुस्लिम विधि अपवाद बताती है, वो एक लिस्ट देगी या कारण देगी कि किन किन प्रॉपर्टियों का अंतरण नहीं होगा, हिंदू विधि, लोकल लैंड, और चौथा टीपी एक्ट भी बताती है कि किन प्रॉपर्टियों का अंतरण नहीं होगा। तो टीपी एक्ट दस खंडों में बात करती है कि जिन जिन चीजों का अंतरण नहीं होगा। तो पहला खंड वो बात करता है संभाव्य उत्तराधिकार की। बेयरेक्ट भी आप लोग देखते चलें तो उससे थोड़ा सा चीजें आसान रहेंगी कि जो खंड का है वो कहता है कि किसी प्रत्यक्ष वारिस की संपदा का उत्तराधिकार होने की संभावना, जो का खंड है उसमें तीन पार्ट हैं। तो पहला पार्ट कहता है कि प्रत्यक्ष वारिस की संपदा का उत्तराधिकारी होने की संभावना, इसको आप अंतरित नहीं कर सकते हैं। कुल की मृत्यु पर किसी नातेदार को वसीयत संपदा प्राप्त करने की संभावना, इसका भी अंतरण नहीं कर सकते हैं, या इसी प्रकृति की अन्य कोई संभावना है, इसका भी अंतरण नहीं कर सकते हैं। कुल मिला के जो टीपीए है वो ये चाहती है कि आपके पास जो विद्यमान अधिकार है, जो राइट इन एग्जिस्टेंस है, उसी को आप एलिनेट करें। आप जो इस पे सक्सेसनेस इसको कहते हैं कि संभाव्य उत्तराधिकार, आपको संभावना है कि उत्तराधिकार में ये प्रॉपर्टी आपको मिलेगी, सिर्फ संभावना है आज की डेट पर आपके पास, तो आज आप अंतरण नहीं कर सकते। आपके पास सिर्फ संभावना है कि आपको प्रॉपर्टी मिलने वाली। तो टीपीए इसको रोकती है कि संभाव्य उत्तराधिकार का आप अंतरण नहीं कर सकते। क्यों रोक लगाई गई होगी संभाव्य उत्तराधिकार पर? आपको यह संभावना है कि आपके पिताजी की मृत्यु के बाद आपको यह प्रॉपर्टी मिलेगी, तो यदि पिताजी ने अपने जीवन काल में ही वो प्रॉपर्टी बेच दी तो फिर आपकी संभावना तो खत्म हो गई। तो इसीलिए जो इंग्लैंड का लॉ है वो कहता है कि जीवित व्यक्ति का कोई उत्तराधिकारी नहीं होता, जीवित व्यक्ति का कोई उत्तराधिकारी नहीं होता। तो यदि हमने पुत्र को ये अलाउ कर दिया कि तुम इस प्रॉपर्टी में जो तुम्हारा संभाव्य उत्तराधिकार है उसको किसी को एलिनेट कर दो, और उसने पाँच लाख रुपए लेकर कहा कि ये दो एकड़ का खेत मुझे मेरी पिता की मृत्यु के बाद मिलेगा और मैं तुमको जैसे मिलेगा दे दूँगा, तो यहाँ पर वो क्या अंतरित कर रहा है, उसके पास आज की डेट पर कुछ नहीं है, उसको एक संभावना है कि उत्तराधिकार में ये खेत उसको मिलेगा और पाँच लाख रुपए उसने ले लिया। अब मान लीजिए कि पिताजी ने अपने जीवन काल में ही वो खेत किसी को बेच दिया, आपके उत्तराधिकार की संभावना से उनके डिस्पोजल की शक्ति तो चली नहीं जाएगी। तो यदि उन्होंने अपने जीवन काल में ही वो खेत बेच दिया तो फिर विवाद होगा, आपने जिससे पाँच लाख लिए थे वो विवाद होगा और उस विवाद का क्या निराकरण होगा। तो इसीलिए पहले ही रोक दिया गया कि आप संभाव्य उत्तराधिकार नहीं बेच सकते हैं। उत्तराधिकार क्या होता है कि बहुत सारे कारण हैं कि जीवित व्यक्ति, जिस व्यक्ति से आपको प्रॉपर्टी मिलने वाली है उसके जीवन काल समाप्त होने पर आपका जीवन हो, पिताजी के पहले ही पुत्र निकल गए तब क्या होगा, पिताजी के मरने पर आपको प्रॉपर्टी मिलने वाली थी, पिताजी के जीवन काल में ही पुत्र निकल गया। तो इसीलिए इन सब विवादों से बचने के लिए रोक लगा दी गई है कि आप संभाव्य उत्तराधिकार को ट्रांसफर नहीं कर सकते। एक जैसे उदाहरण लेते हैं कि एक <clears throat> का नामक व्यक्ति था, का नामक व्यक्ति था और का नामक व्यक्ति की पत्नी थी खा एवं पुत्री थी गा। उसकी पत्नी थी खा और पुत्री थी गा। अब संभाव्य उत्तराधिकार गा के पास भी था कि पिता की मृत्यु पर पत्नी को भी प्रॉपर्टी मिलेगी और पुत्री को भी मिलेगी। पिता ने क्या किया कि अपने जीवन काल में ही एक हजार रुपए पुत्री को दे दिए, पिता ने दिया और कहा बेटी तुम एक निर्मुक्ति विलेख लिख दो, रिलिंक्विशमेंट डीड लिख दो कि तुमको इस प्रॉपर्टी में कुछ नहीं चाहिए, तुम अपना अधिकार मेरे पक्ष में त्याग रही हो। तो ये क्या कर रहे हैं हम, पुत्री से क्या ले रहे हैं, पुत्री को संभाव्य उत्तराधिकार था, पिता उस संभाव्य उत्तराधिकार को परचेज कर रहा है एक हजार रुपए में, तो क्या ऐसा कर सकता है? नहीं कर सकता है। इसीलिए जब का की मृत्यु हुई तो जो पत्नी थी उसने पत्नी ने दावा लाया कि अब पति की पूरी प्रॉपर्टी मुझको मिलनी चाहिए। गा ने उसमें आपत्ति कर दी कि मैं पुत्री हूँ, मुझको भी मिलना चाहिए। तो जो पत्नी थी वो निर्मुक्ति विलोक कोर्ट के सामने ले आई कि देखिए साहब, इसने गा ने पति के जीवन काल में ही निर्मुक्ति विलेख लिखा था और एक हजार रुपए प्राप्त किए थे। तो कोर्ट ने कहा कि ये दे क्या सकती थी आपको, पुत्र पिता के जीवन काल में पुत्री पिता को क्या दे सकती थी, उसको तो कुछ मिला नहीं था, संभाव्य उत्तराधिकार था, तो संभाव्य उत्तराधिकार को वो अंतरित नहीं कर सकती थी और निर्मुक्ति विलेख को कोर्ट ने मान्यता नहीं दी।
और भी उदाहरण इसमें मिल जाएँगे आपको कि जैसे एक हिंदू था, उसकी जब मृत्यु हुई तो उसके पीछे एक विधवा थी और विधवा के अलावा उस आ नाम के हिंदू का एक भाई भी था। तो अब विधवा से फिर प्रॉपर्टी भाई को आती, जो सा भाई था उसको आती। तो अब सा ने क्या किया कि उसको सिर्फ़ उत्तराधिकार की संभावना थी कि जब ये विधवा मरेगी तब प्रॉपर्टी मुझको मिल जाएगी, कोई बच्चे तो थे नहीं। तो यहाँ पर सा ने उसके जीवन काल में ही, विधवा के जीवन काल में ही प्रॉपर्टी किसी को बेच दी, संभाव्य उत्तराधिकार अपना बेच दिया। तो चूँकि टीपीए रोकता है कि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, आपका उत्तराधिकार एग्जिस्टेंस में कब आएगा जिससे आपको प्रॉपर्टी मिलने वाली है उसकी मृत्यु के बाद, उसके पहले आपको प्रॉपर्टी नहीं मिलेगी। दूसरी बात इसमें आती है, जो सिक्स ए का ही पहला पार्ट है, उसमें आपको दूसरा हिस्सा मिलता है कि चांस ऑफ़ लिगेसी, वसीयत द्वारा संपत्ति मिलने की आपको संभावना है। तो यह भी क्या है, संभाव्य उत्तराधिकार। वसीयत करता अपने जीवन काल में कई वसीयत लिखा सकता है, कोई उसको दिक्कत नहीं है। तो एक वसीयत उसने लिखाई और 2023 में, तो एक संभाव्य आपको वसीयत से प्रॉपर्टी मिलने की संभावना आ गई कि कुल का जो जो जिस व्यक्ति ने लिखाया है उसकी मृत्यु हो जाएगी तो आपको वो प्रॉपर्टी मिल जाएगी। किंसमैन जैसे ही मरेगा जिसने वसीयत लिखाई है तो आपको प्रॉपर्टी मिल जाएगी। लेकिन वो तो अभी और भी वसीयत लिखा सकता है, उसको कोई रोक तो है नहीं। तो यहाँ भी कहा गया कि वसीयत से जो प्रॉपर्टी मिलने वाली है उस प्रॉपर्टी में भी आपको हित नहीं मिलेगा, उस प्रॉपर्टी में भी आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते उस प्रॉपर्टी का भी। तीसरा जो सिक्स ए कहता है कि इसी प्रकार की और भी संभावनाएँ हो सकती हैं, उनका भी अंतरण रोका गया है। उनका अंतरण कैसे रोका गया है और कौन सी संभावनाएँ हो सकती हैं? जैसे कि मछुआरे ने जाल फेंका समुद्र में और कहा इसमें जितनी मछली आएँगी पाँच हज़ार रुपए में तुम्हें बेच दूँगा। तो ये देखिए यहाँ पर कुछ तय नहीं है कितनी मछलियाँ आएँगी, सिर्फ़ एक संभावना है कि इस जाल में इतनी मछलियाँ आएँगी। अब वो खरीदने वाला तो जानता नहीं कितनी मछलियाँ आती है, ना बेचने वाला जान रहा, दोनों अनिश्चित है। एक सिर्फ़ संभावना को बेचा जा रहा है, तो संभावना आप नहीं बेच सकते। एक विवाद जो आता है सिक्स ए को लेकर परीक्षा में कई बार पूछा जाता है कि मंदिर का जो चढ़ावा है, जो पूजा में चढ़ावा आने वाला है, उस चढ़ावे को क्या हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं कि नहीं? तो इसमें दो उच्च न्यायालय हैं, उनके कंट्राडिक्टरी व्यू हैं। एक कलकत्ता उच्च न्यायालय का मानना है कि आज शाम तक मंदिर में कितना चढ़ावा आएगा ये एक संभावना है और इसको एलिनेट नहीं किया जा सकता है। जबकि इलाहाबाद उच्च न्यायालय का मानना है कि ये इतना अनिश्चित, इतना अपरिवर्तनीय नहीं है, चढ़ावा तो आएगा ही, हो सकता है कि एक हज़ार आए, हो सकता है कि आठ सौ आए, हो सकता है ग्यारह सौ आए। तो उन्होंने कहा ये इतना अनिश्चित नहीं है जितना कि समुद्र में मछली आना अनिश्चित है। तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने कहा कि इसको आप एलिनेट कर सकते हैं। तो दो यहाँ पर आपको इलाहाबाद और कलकत्ता उच्च न्यायालय के अलग अलग जजमेंट मिलेंगे कि जो मंदिर का चढ़ावा आने वाला है, उस मंदिर के चढ़ावे को आप एलिनेट कर सकते हैं या नहीं। तो जो खंड का है, खंड का तीन चीज़ों की बात करता है कि आप संभाव्य उत्तराधिकार नहीं ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आप वसीयत संपदा से जो प्रॉपर्टी आपको मिलने वाली है उसको आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। और तीसरा कहता है इसी प्रकार की अन्य भी संभावनाएँ हो सकती हैं, उनको भी आप एलिनेट नहीं कर सकते। अन्य संभावनाएँ और क्या हो सकती हैं कि मैंने जैसे जुए की प्रकृति की है कि मैं इस ट्रैफ़िक, इस टूर्नामेंट को जीत जाऊँगा, पचास हज़ार मुझे मिलेगा तो तीस हज़ार तुमको दे दूँगा। तो ये बहुत सारी संभावनाएँ हैं जो निश्चित नहीं है, बहुत सारे समाश्रित चीज़ें हैं उस पर, तो उन सबको रोक दिया गया कि इनका आप अंतरण नहीं कर पाएँगे। जो खंड खा कहता है, हम रोको की बात कर रहे थे, सिक्स कहता है कि किसी भी प्रकार की संपत्ति एलिनेट की जा सकती है, लेकिन जिस इस अधिनियम द्वारा यदि संपत्ति के एलिनेशन पर रोक लगा दी गई है तो एलिनेट नहीं की जा सकती, या अन्य विधियों द्वारा रोक लगाई गई है तब एलिनेट नहीं की जा सकती। इस अधिनियम द्वारा रोक लगाई गई है सिक्स के ही माध्यम से, जो दस प्रावधान है वो रोक लगाते हैं। जब हम दूसरे खंड की बात करते हैं, खंड खा की बात करते हैं, तो खंड खा कहता है कि किसी उत्तरवर्ती शर्त के, उत्तरभाव शर्त के भंग के कारण पुनः प्रवेश का अधिकार मात्र उस संपत्ति का जिस पर तद द्वारा प्रभाव पड़ा है, स्वामी के सिवा किसी अन्य को अंतरित नहीं किया जा सकता। ये दरअसल पट्टे की बात हो रही है यहाँ पर, पट्टे में ही आपको उदाहरण मिलेगा। जब हम पट्टे संबंधी प्रावधान पढ़ेंगे, धारा 111 पढ़ेंगे, वहाँ एक खंड मिलेगा अपने को छा। तो वो कहता है कि जिस व्यक्ति को पट्टा दिया गया है, पट्टा ग्रहीता है, पट्टेदार है, उस पर शर्त अधिरोपित की गई थी और कहा गया कि यदि इस शर्त का ये अपालन करेगा तो पट्टाकर्ता को पुनः प्रवेश का अधिकार मिल जाएगा इस प्रॉपर्टी में। ऐसी एक शर्त रहती है, जब हम 111 पढ़ेंगे तो वहाँ एक शर्त रहती है। अब इस तरह की शर्त का यदि पट्टेदार ने भंग कर दिया, उत्तरवर्ती शर्त थी, पट्टे पे दिया गया और कहा गया कि तुम इसमें गेहूँ नहीं बोओगे, इसमें तुम अरहर बोओगे, इसमें तुम मसूर बोओगे, लेकिन गेहूँ की खेती नहीं करोगे, तो एक शर्त लगा दी गई, रोक लगाई। अब मान लीजिए कि पट्टेदार उसमें गेहूँ बो देता है, तो उस पट्टे में यह शर्त थी कि जैसे ही तुमने गेहूँ बोया तो पट्टेकर्ता को पुनः प्रवेश का अधिकार मिल जाएगा। उत्तर भाव शर्त थी, उस उत्तर भाव शर्त का अपालन होता है। तो यदि इस प्रकार से किसी के पास पुनः प्रवेश का अधिकार है, जिस व्यक्ति के पास पुनः प्रवेश का अधिकार है, वो अपने मात्र इस पुनः प्रवेश के अधिकार को किसी को अंतरित नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि सिक्स बी ने रोक लगा दी है। कहती है mere right of re entry, mere right of re entry, यदि प्रॉपर्टी ही बेच दी, पट्टाकर्ता ने वो प्रॉपर्टी किसी को बेच दी, तब तो जिसके पास प्रॉपर्टी गई है वो उस अधिकार को एंजॉय करेगा। लेकिन क्या पट्टा करता सिर्फ अपने इस राइट को, जो कि पट्टेदार की किसी शर्त के भंग के कारण पैदा हुआ है पुनः प्रवेश का अधिकार, अपने सिर्फ इस राइट को एलिनेट नहीं कर सकता। कहा गया a mere right of re entry for the breach of condition subsequent can not be transfer to any one except the owner of the property affected thereby. यदि वो खेत ही किसी को बेच दिया पट्टा करता ने, तब तो जिसको बेचा है उसको ये पुनः प्रवेश का अधिकार चला जाएगा। लेकिन पट्टाकर्ता अपने पास खेत रखता है, जो ये अधिकार पैदा हो गया भंग के कारण, उस अधिकार को एलिनेट करना चाहे तो उस अधिकार को मात्र वो एलिनेट नहीं कर पाता, कहीं कर सकता है। जो तीसरा खंड बात करता है वो बात करता है कि ईजमेंट, ईजमेंट के अधिकार की बात करता है। यहां पर देखिए दो प्रॉपर्टियां होंगी, एक प्रॉपर्टी जिसको हम अधिसेवी स्थल कहते हैं और एक प्रॉपर्टी होगी डोमिनेंट हेरिटेज। अधिसेवी स्थल मतलब जिस प्रॉपर्टी पर दायित्व तो है कि वो सेवा करे, और अधिष्ठायी स्थल जिस प्रॉपर्टी के पास ये राइट है कि वो सेवा ले। तो यदि आप क्या करते हैं कि किसी के पास ये राइट आ गया कि बगल वाली जमीन से लाइट आनी चाहिए, किसी जमीन के होल्डर के पास ये राइट है कि बगल वाली जमीन से लाइट हमारे यहाँ आनी चाहिए, हमारे यहाँ हवा आनी चाहिए, तो क्या सिर्फ अपने हवा और लाइट के अधिकार को वो बेच सकता है? ये एक सूखा अधिकार है। तो फिर रोक लगाती है यहाँ पर सिक्स क्लास सी कहता है कि an easement can not be transferred apart from the dominant heritage. हाँ, लेकिन यदि ये जमीन ही किसी को बेच दी गई, जिस जमीन में लाइट आने का या हवा आने का अधिकार था, यदि वो जमीन किसी को बेच दी गई है तब तो उसके पास ये अधिकार चला जाएगा। लेकिन सिर्फ इस अधिकार को हम नहीं ट्रांसफर कर सकते कि तुम लाइट लेते रहो, हवा लेते रहो। जिसके पास वो अधिष्ठायी स्थल है, जिसके पास वो डोमिनेंट हेरिटेज है, उसी के पास ये राइट भी रहेगा। मतलब डोमिनेंट हेरिटेज से अलग करके हम इस ईजमेंट के राइट को ट्रांसफर नहीं कर सकते। यही कहती है खंड सी। खंड डी बात करता है कि रिस्ट्रिक्टेड इंटरेस्ट की या पर्सनल राइट्स की। कई बार आप देखेंगे कि प्रॉपर्टी में सीमित हित पैदा किया जा रहा है या किसी व्यक्ति विशेष को ही दिया जा रहा है कि तुम इस राइट का उपयोग करो। तो यदि अधिकार रिस्ट्रिक्टेड है या अधिकार पर्सनल आपको ही दिया गया है, आपको ही डेलीगेट किया गया है, तो आप अपने उस अधिकार को आगे नहीं बढ़ा सकते। एक उदाहरण से समझें कि जैसे मेरे यहाँ परिवार में किसी बच्ची की शादी है, तो मैंने अपने पड़ोसी से कहा कि तुम अपने घर का एक हिस्सा मुझको दे दो छह माह के लिए, मेरे यहाँ मेहमान आएंगे, मैं तैयारी करूंगा। तो अब उस पड़ोसी ने मुझे दे दिया, तो वो क्या कर रहा है, मुझे पर्सनल उपभोग के लिए दे रहा है। अब मैं क्या करूं कि छह माह ठीक है, अभी तो शादी में बहुत सारा टाइम बचा हुआ, पंद्रह दिन में व्यवस्था हो जाएगी, मैं पांच माह इसको किसी को किराए से दे देता हूं और किराया ले लूं।
तो क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? नहीं, क्योंकि मैं एलिनेशन कर रहा हूँ, मैं पट्टे पे दे रहा हूँ प्रॉपर्टी को, और पट्टे पर दे रहा हूँ किस अधिकार को जो कि मुझे किसी ने पर्सनली उपयोग करने के लिए दिया। उस मेरे पड़ोसी ने मुझे दिया था कि तुम अपने यहाँ शादी है तो तैयारियाँ कर लो, और मैं क्या कर रहा हूँ, आगे उसको किसी की किराए पे दे रहा हूँ। तो धारा छह रोक लगाती है कि जहाँ पर जो हित है वो हित यदि धारक तक ही सीमित है या व्यक्तिगत रूप से किसी व्यक्ति को ही उपभोग के लिए दिया गया है, तो ऐसे उपभोग के अधिकार को वो आगे एलिनेट नहीं कर पाएगा। जैसे कई बार जो पर्सनल इंटरेस्ट है या रिस्ट्रिक्टेड इंटरेस्ट है उनको हम समझ लें। जैसे बहुत सारे मठ के महंत का पद मिलेगा आपको, वक्फ के मुतवल्ली का पद मिलेगा, तो ये सब मुस्लिम लॉ में तो रोका ही गया है। जो टीपीए है वो भी रोक देती है, टीपीए का क्लास डी है वो भी रोक देता है कि आपको मठ का पुजेरी, जो मठ का महंत बनाया गया है वो क्या बनाया गया है, आपको बनाया गया। अब आप इच्छा नहीं कि इसको किसी को एलिनेट कर दें, आपको दिया गया है मठ के महंत का पद, व्यक्तिगत रूप से आपकी क्षमताओं को देख के दिया गया है, अब आप इसको आगे एलिनेट नहीं कर सकते। इसीलिए मुस्लिम लॉ में भी है, मुतवल्ली का पद है, वहाँ भी है। किसी को खर्च मिलने का है, खर्च आए पानदान मिलेगा, तो उस प्रॉपर्टी को वो एलिनेट नहीं कर सकता क्योंकि तुमको खर्च दिया जा रहा है। तुम अब उस खर्च को बी को बेच दो कि तुम मुझको पाँच हज़ार एडवांस दे दो और मैं तुम अपने खर्च का अधिकार तुमको दे देता हूँ, खर्चा है पानदान का अधिकार, तो ये एलिनेट नहीं हो सकता। जो खंड डी डी है वो भावी भरण पोषण के अधिकार की बात करता है, इसको भी आप एलिनेट नहीं करते। ध्यान रखिएगा यहाँ पर फ्यूचर मेंटेनेंस की बात हो रही है, जो मेंटेनेंस मिल चुका है उसकी बात नहीं हो रही है, फ्यूचर में मिलने वाला मेंटेनेंस है। मेंटेनेंस क्या होता है कि एक व्यक्ति किसी दूसरे के भोजन की, आवास की, जीवन की बाकी आवश्यकताओं की व्यवस्था करता है, तो जिसको ये व्यवस्थाएँ करनी होती हैं उसके ऊपर ज़िम्मेदारी रहती है, और जिसको प्राप्त होनी है वो उपभोग करता, उसके पास मेंटेनेंस का राइट रहता है। तो इस खंड का उद्देश्य क्या है कि भावी मेंटेनेंस को क्यों रोका गया कि इसको आप एलिनेट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि जिसको आप मेंटेनेंस दे दे रहे हैं हो सकता है वो अवयस्क हो, वो कम समझ का व्यक्ति हो या निरीह व्यक्ति हो, तो इस व्यक्ति को ही, कम समझ के व्यक्ति को ही अपनी समझ से बचाना है। वो नहीं समझ रहा कि इसको मैं एलिनेट कर दूँगा तो कल को भूखा मर जाऊँगा, तो इसीलिए कहा गया भावी भरण पोषण का अधिकार इस खंड का उद्देश्य है भरण पोषण धारकों को अपने से ही सुरक्षा प्रदान करना। जो भरण पोषण के धारक हैं उनको खुद से सुरक्षा देनी है कि तुम नहीं समझ रहे हो, तुम कम समझ के आदमी हो, इसलिए तुम्हारे भरण पोषण की व्यवस्था की गई है, और तुम अपने इस भावी भरण पोषण के अधिकार को किसी को एलिनेट कर दे रहे हो। तुम जो एक एक मुश्त पैसा ले ले रहे हो किसी से एक लाख रुपए और उसको खर्च कर दोगे, लग्जरियस लग्जरियस व्यय कर दोगे उसका, और उसके बाद कल से रोटी के लाले पड़ जाएँगे। तो तुमको तुम्हारी ही गलती से बचाना है। इसलिए कहा गया कि जिस व्यक्ति को भावी भरण पोषण का अधिकार है उस व्यक्ति को अपने अधिकार को अंतरित करने से रोकना।
वो अधिकार को अंतरित नहीं कर सकता। जो खंड ई है वो बात करता है वाद लाने के अधिकार मात्र की, केवल वाद लाने का अधिकार मात्र। ये जरूर ध्यान रखिएगा कि मात्र शब्द को ध्यान रखिएगा यहाँ कि वाद लाने का अधिकार मात्र, इसको भी आप अंतरित नहीं कर सकते। वाद लाने का अधिकार मात्र, केवल अधिकार की बात हो रही है। जैसे अमूमन कहां पर होता है कि आपके ऊपर किसी ने मानहानि का लेख प्रकाशित कर दिया, तो अब आपको लगा कि मेरी मानहानि हो गई, तो आपने क्या किया, अरे इसको तो हम टार्ट इसके खिलाफ लाते हैं और टार्ट के तहत मुकदमा लाते हैं और इससे पांच लाख रुपए की वसूली करते हैं, पचास लाख रुपए की वसूली करते हैं। तो यहां आपका कितना आपका नुकसान हुआ, कितना आपको प्राप्त होगा, सारा कुछ क्या है, अपर निर्धारित है, कुछ भी निश्चित नहीं है। एक कानून था, उस कानून ने कहा है कि यदि आप बता देते हैं कि आपकी मानहानि हुई है तो फिर आगे आपको नुकसानी मिलेगी। तो क्या आप अपने इस अधिकार को कि मेरी इस प्रकाशक ने मानहानि कर दी थी, मुझे अब नुकसानी का वाद लाने का अधिकार पैदा हो गया, एक अधिकार है आपके पास नुकसानी का वाद लाने का, तो क्या आप अपने इस अधिकार को एलिमिनेट कर सकते हैं? नहीं कर सकते, क्योंकि केवल वाद लाने का अधिकार है, बाकी कुछ नहीं आपका उसमें लगा हुआ, सिर्फ एक अधिकार आपके पक्ष में पैदा हो गया, एक घटनाक्रम हुआ, एक पक्ष आपके पक्ष में अधिकार पैदा हो गया, तो सिर्फ आप अपने इस वाद लाने के अधिकार को आगे नहीं एलिमिनेट कर सकते, मात्र अधिकार। हाँ, लेकिन जहां पर आपने किसी को एक लाख रुपए ऋण दिया था, एक लाख रुपए आपने किसी को ऋण दिया था और वो ऋण लिखा पढ़ी में आप ट्रांसफर कर दे रहे हैं बी को कि बी ये मैं तुम्हारा एक लाख चाहता हूं और सी मेरा एक लाख चाहता है, मैं अपना एक लाख जो सी चाहता है वो तुम्हारे ट्रांसफर कर रहा हूं। तो यहां पर एक लाख रुपए तो अब गए ना, एक लाख रुपए तो निश्चित है कि एक लाख मुझे बी से लेने हैं, जिस व्यक्ति ने कर्जा लिया था उससे लेने हैं, और मैं अपने इस निश्चित अधिकार को किसी को एलिमिनेट कर रहा हूं। मेरा सिर्फ वाद लाने का अधिकार नहीं है, यहां पर मेरा इंटरेस्ट जिस बात से पैदा हो रहा था उस एक लाख रुपए से मेरा हित जुड़ा हुआ था, तो उस एक लाख रुपए को मैं, मैं ट्रांसफर कर रहा हूं और उसके साथ वाद लाने का अधिकार भी आपके पास चला जा रहा है। तो यदि वाद लाने का अधिकार मात्र ट्रांसफर किया जा रहा है तो धारा छह रोक लगा देती है, लेकिन किसी हित से जुड़ा हुआ है वाद लाने का अधिकार और उस हित को ट्रांसफर किया जा रहा है, तो जिसके पक्ष में ऐसा ट्रांसफर किया जा रहा है वो वाद ला सकता है, वहां पर सिर्फ वाद लाने के अधिकार का ट्रांसफर नहीं कहलाएगा। एक और उदाहरण इसमें ले सकते हैं कि एक व्यक्ति था, उसकी अचल संपत्ति को बा ने रॉन्गफुल पोजीशन में ले लिया। आ की संपत्ति थी, पी संपत्ति थी, बी ने उसकी संपत्ति को रॉन्गफुल पोजीशन में ले लिया। अब क्या करता है, आ के पास एक राइट आ गया कि वो अपनी संपत्ति को वापस ले ले, ये राइट आ गया, और उसी के साथ उसको ये भी अधिकार आ गया कि जितने दिन तक वो संपत्ति से वंचित रहा उतने दिन का अंतःकालीन लाभ भी वसूले अतिक्रामक से।
तो यदि वो संपत्ति ही किसी को ट्रांसफ़र कर दे तो ये अधिकार तो उसके पास चला जाएगा जिसको ट्रांसफ़र कर रहा है। लेकिन क्या सिर्फ़ अंतःकालीन लाभ वसूलने का जो उसके पक्ष में राइट पैदा हुआ है, वो किसी को ट्रांसफ़र कर सकता है? कि ये जो अतिक्रामक है, इसके विरुद्ध मुझे अंतःकालीन लाभ, जो मेंस प्रॉफिट है, मेंस प्रॉफिट वसूलने का अधिकार आ गया है तो क्या सिर्फ़ इस अपने अधिकार को वो एलिनेट कर सकता? नहीं कर सकता। हाँ यदि वो जिस प्रॉपर्टी पर पोजीशन का विवाद है, वो प्रॉपर्टी किसी को एलिनेट कर दे तो वहाँ तो उस प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ था वो राइट हित ट्रांसफ़र कर दिया, वहाँ तो वो चला जाएगा। लेकिन सिर्फ़ बात अंतःकालीन लाभ पाने का अधिकार है, उसको वो ट्रांसफ़र करना चाहे तो नहीं कर पाएगा। देखिए, अनुयोज्य दावा और यहाँ पर ये जो रोक लगाई गई है, इसमें थोड़ा सा विवाद हमें लगेगा कि एक तरफ़ अनुयोज्य दावे को हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं और यहाँ पर हम कह रहे हैं कि वाद लाने के अधिकार मात्र को ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। अंतर दोनों में यह समझना है कि जो अनुयोज्य दावा है, वहाँ पर जो जिस चीज़ को वसूला जाना है वो सर्टेन होती है, डेफिनेट होती है। और वाद लाने के अधिकार में आपको कितना मानहानि हुई, आपको कितना पैसा मिलेगा, यहाँ कितना अंतःकालीन लाभ मिलेगा आपको, ये सब कुछ निश्चित नहीं है। तो जहाँ पर निश्चित चीज़ें हैं वो अनुयोज्य दावा की परिभाषा में आती हैं तो उनको तो ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ़ वाद लाने का अधिकार है, अनिश्चित चीज़ों के लिए अधिकार है, तो उसको हम ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। अगली जो रोक है वो लोक पद को लेकर है, पब्लिक ऑफ़िस को लेकर रोक है। पब्लिक ऑफ़िस क्या होता है कि एक व्यक्ति के पास एक ऑफ़िस दे दिया जाता है। क्यों दिया जाता है? ताकि उसको जो लीगल, जो पब्लिक ड्यूटी दी गई है, उन पब्लिक ड्यूटी को वो परफॉर्म कर पाए। तो आपको क्यों दी गई है? पब्लिक ड्यूटी परफॉर्म करने में क्षमताएँ देखी गई कि आप पब्लिक ड्यूटी को परफॉर्म कर पाएँगे, आपको इसीलिए ये पब्लिक ड्यूटी दी गई, लोकपद दे दिया गया। लोकपद ऐसा नहीं है कि कोई अधिकार आपको दिया जा रहा है, आपके अंदर पात्रता देखी गई कि जो पब्लिक ड्यूटी हमें परफॉर्म करानी है, ये व्यक्ति पात्र है, ये पब्लिक ड्यूटी को परफॉर्म कर लेगा, इसीलिए उसका चयन करते हैं, उसको ड्यूटी दे देते हैं। अब क्या ये जो पब्लिक ड्यूटी जिस व्यक्ति को मिली है, जिसको लोकपद दिया गया है, वो अपने लोकपद का किसी को ट्रांसफ़र कर सकता है? मैं जैसे एपीपी हूँ आज, तो क्या मैं अपने इस एपीपी के पद को किसी को बेच सकता हूँ? नहीं बेच सकता हूँ, क्योंकि ये एक प्रक्रिया के तहत पात्रता देखी गई और उसके बाद कुछ ड्यूटी मुझे दी गई, उस ड्यूटी का मैं निर्वहन कर रहा हूँ और उस ड्यूटी का निर्वहन मैं गरिमापूर्ण तरीके से कर पाऊँ, इसीलिए मुझे कुछ वेतन दी जा रही है। तो मैं ना तो अपने इस लोक पद को ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, ना ही वेतन को ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, क्योंकि ये जो योग्यता के कारण दिया जाता है कि किसी व्यक्ति को नियोक्ता ने जांचा और उसके बाद उसकी क्षमता देखी और उसके बाद उसको पब्लिक ड्यूटी दे दी, तो एक लोक पद दे दिया, पब्लिक ऑफ़िस दे दिया। अब धारक जो है, पब्लिक ऑफ़िस का धारक, उस पद को आगे किसी को एलिनेट नहीं कर सकता, लोक पद को आगे वो नहीं दे सकता। इसी तरह जो आ, वेतन भी नहीं दे सकता है। लोक पद आपको दिया गया, मैं वेतन भी अपना किसी को एलिनेट नहीं कर सकता कि मुझे जो जनवरी में वेतन मिलेगा मैं तुम्हें दे दूँगा और अपने विभाग को दे, लिख के दे दूँ कि मेरा जनवरी माह का वेतन इनके खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाए। तो मैं इसको भी एलिनेट नहीं कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे जो पब्लिक ड्यूटी दी गई है तो नियोक्ता की यह भी ज़िम्मेदारी है कि मैं उस पब्लिक ड्यूटी को गरिमापूर्ण तरीके से निभा पाऊँ, इसलिए मुझे कुछ वो वेतन देता है। तो लोक पद और वेतन दोनों को ही रोका गया कि आप इनका ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। लिखा गया है यहाँ पर a public office can not be transfer nor can the salary of a public officer whether before or after it has become payable. तो दोनों का ही ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। हाँ वेतन मुझे मिल गई, मेरी मेरे जेब खाते में एक लाख रुपए आ गए, पचास हज़ार रुपए आ गए, अब इसको मैं ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, लेकिन मैं अपने नियोक्ता से नहीं कर सकता कि मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है कि 2023 का वेतन मैंने इनको ट्रांसफ़र कर दिया, अब तो आप इनको दे दो। नहीं, नियोक्ता नहीं देगा। फिर अगली परिस्थिति आती है पेंशन या ग्रेचुटी की बात आती है कि इनका भी आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। अब यदि कॉन्सेप्ट आप समझ लें कि क्यों इनके ट्रांसफ़र पर रोक लगाई गई है, पेंशन किसी को क्यों दी जाती है? पेंशन कोई राइट नहीं है, पेंशन किसी व्यक्ति का कोई राइट नहीं है। पेंशन क्या है कि आपने जो विगत काल में सेवाएँ की हैं तो उन सेवाओं के लिए आपको दिया जा रहा पेंशन। या आप अशक्त व्यक्ति हैं, डिसेबल पर्सन है, या आप पर अनुकंपा है सरकार की, अनुकंपा है राजा की, तो वो आपको पेंशन दे रहा है। तो पेंशन कोई अधिकार नहीं है। पेंशन जो किसी व्यक्ति ने विगत काल में सेवा की थी सरकार की, इसलिए दिया जा रहा है। वो व्यक्ति दुर्बल है, निशक्ता पेंशन आती है, वृद्धा पेंशन आती है, विकलांगता पेंशन आती है, तो ये सब क्या है, किसी व्यक्ति की निशक्तता के कारण दिए जा रही है। अब क्या वो निशक्त व्यक्ति अपने उस पेंशन के अधिकार को किसी को एलिनेट कर सकता है? नहीं कर सकता। तो पेंशन क्यों दी जा रही है? ये विशेषाधिकार, उपलब्धि या पद के नाते नहीं दी जाती, ये आपकी सेवाओं के लिए दी जाती है। जो सेवाएँ आप दे चुके हैं, आपके परिवार के जो आश्रित हैं उनको दी जाती हैं कि वो अपना जीवन चला पाए, आपने जो सेवाएँ दी थी उनके एवज में, या निशक्त हैं आप इसलिए दी जाती हैं। तो इसीलिए पेंशन का भी एलिनेशन नहीं किया जा सकता। हाँ, लेकिन जब पेंशन एक बार आपको मिल गई, आपके खाते में आ गई, तो अब आप उसको आगे एलिनेट कर सकते हैं। पेंशन तभी तक पेंशन रहती है जब तक ये अनपेड है, जब तक सरकार के हाथ में है तब तक पेंशन है, पेंशन भी, लेकिन एक बार जब पेंशन होल्डर को मिल गई तो उसके बाद वो कुर्क भी होती है और उसके बाद वो एलिनेट भी होती है। तो ये जो हमने अभी तक की परिस्थितियाँ पढ़ी, तो ये हितों के अधिकारों की या प्रॉपर्टी की बात कर रही हैं कि इन प्रॉपर्टियों का, इन हितों का आप ट्रांसफर नहीं कर सकते।
अब जो खंड जा पढ़ेंगे आप तो खंड जा या एच कहें तो वो कुछ परिस्थितियाँ बताता है। इन परिस्थितियों में भी आप ट्रांसफ़र नहीं कर पाएँगे। अभी तक सीधे हम प्रॉपर्टी की बात कर रहे थे, इंटरेस्ट की बात कर रहे थे, ए से लेके झा छा तक के मामलों में, ए से लेके कहें कि जी तक के मामलों में कि पेंशन पर रोक लगाई गई, वेतन पर रोक लगाई गई, लोकपद पर रोक लगाई गई, पर्सनल नेचर का या रिस्ट्रिक्टेड नेचर का इंटरेस्ट था उस पर रोक लगाई गई, जो फ्यूचर मेंटेनेंस था उस पर रोक लगाई गई, जो कहें कि री एंट्री का राइट था, कहा गया मेयर री एंट्री के राइट को आप नहीं बेच सकते हैं, कहा गया मेयर राइट टू सू है उसको आप नहीं बेच सकते हैं, ईजमेंट का राइट है, मेयर ईजमेंट का राइट है उसको आप नहीं बेच सकते हैं जब तक कि आप डोमिनेंट हेरिटेज को ना बेचें। तो ये रोक लगाई गई, अभी हम देख रहे थे प्रॉपर्टी के नेचर को ध्यान में रखकर। अब जो रोक लगाई जा रही है वो रोक लगाई जा रही है परिस्थितियों को ध्यान में रखकर। तो तीन महत्वपूर्ण परिस्थितियाँ बताई गई हैं कि यदि परिस्थितियाँ इस प्रकार की हैं तब भी आप प्रॉपर्टी को अंतरित नहीं कर पाएँगे। तो पहली परिस्थिति है कि जहाँ अंतरण का नेचर ऐसा है कि जिस प्रॉपर्टी को आप अंतरित कर रहे हैं उस प्रॉपर्टी के हित के प्रतिकूल है। अंतरण जिस प्रॉपर्टी का आप कर रहे हैं उस प्रॉपर्टी के हित के प्रतिकूल है, तो कहा गया कि वहाँ आप अंतरण नहीं कर पाएँगे। दूसरी रोक लगाई गई जहाँ अंतरण का उद्देश्य या प्रतिफल विधि विरुद्ध है। तीसरी रोक लगाई गई कि जो ट्रांसफरी था, अंतरिति था, वो डिसेबल्ड है, अनएलिजिबल है। तो तीन तरह की रोक लगाई गई। परिस्थितियाँ यदि ऐसी हैं तो भी कहा गया कि आप प्रॉपर्टी को एलिनेट नहीं कर पाएँगे। पहला खंड आता है, कहता है कि जो अंतरण है वो संपत्ति के हित के प्रतिकूल है। कब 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 मानेंगे कि संपत्ति के हित के प्रतिकूल है? एक मान लीजिए कि सार्वजनिक पूजा का स्थान था, उस सार्वजनिक पूजा के स्थान को आपने बेच दिया और वहाँ पर शॉपिंग मॉल बना दिया। तो अब जिस प्रॉपर्टी को आप एलिनेट कर रहे थे, सार्वजनिक पूजा के स्थान को आप एलिनेट कर रहे थे, तो और शॉपिंग मॉल बनाने के लिए एलिनेट कर रहे हैं, तो ये क्या है कि जिस प्रॉपर्टी को आप अंतरित कर रहे हैं उस प्रॉपर्टी के ही इंटरेस्ट के खिलाफ, तो ऐसे अंतरण पर भी रोक लगाई गई है। जैसे कि आप बहुत सारे जो कुल मिला के इसमें है कि जो पब्लिक नेचर की प्रॉपर्टियाँ हैं या पब्लिक इंटरेस्ट या कहें कि पब्लिक यूज़ की प्रॉपर्टियाँ हैं, उन पब्लिक यूज़ की प्रॉपर्टियों को आप पर्सनल यूज़ में कन्वर्ट ना कर पाए। तो ये भी रोक लगाई गई है कि यदि आप बता पाते हैं कि उस प्रॉपर्टी के ही हित के प्रतिकूल है, ये अंतरण जिस अंतरण के माध्यम से जिस प्रॉपर्टी को एलिनेट किया जा रहा है उस प्रॉपर्टी के ही इंटरेस्ट को प्रभावित कर रहा है, तो भी एक रोक यहाँ पर हमें मिलती है। जो दूसरा खंड है वो विधि विरुद्ध उद्देश्य या विधि विरुद्ध प्रतिफल की बात करता है। तो हमने धारा तेईस कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जब हमने बात की थी और जब धारा दस बात की थी टीपीए की, वहाँ भी चर्चा हुई थी कि जो धारा तेईस है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की वो बताती है कि प्रतिफल या उद्देश्य कब विधि विरुद्ध हो जाएगा। तो यदि प्रतिफल या उद्देश्य विधि द्वारा प्रतिषिद्ध है, विधि ने रोक लगाई है कि आप ऐसा नहीं करेंगे और आप ऐसा कर दें, यदि उस कार्य को करने से, उस उद्देश्य से विधि के प्रावधानों का उल्लंघन होता है या कपट होता है या दूसरे के शरीर या संपत्ति को क्षति पहुँचती है या जो अंतरण है वो अनैतिक है, लोकनीति के विरुद्ध है। जैसा उदाहरण आपको मिलेगा कि आप किसी महिला को पट्टे पर मकान दे रहे हैं, क्यों? क्योंकि तुम यहाँ पर वेश्यावृत्ति खोलो, वेश्यावृत्ति करो। तो ये क्या है? लोकनीति के विरुद्ध है। जो अंतरण है उसका उद्देश्य लोकनीति के विरुद्ध है। किसी व्यक्ति को एक लाइसेंस दिया गया, अफीम के उत्पादन का लाइसेंस दिया गया, जैसा मंदसौर वगैरह में मिलता है, और आपने क्या किया उस लाइसेंस को सब लीज पर दे दिया किसी को, तो, तो जिस ऐसा आप नहीं कर सकते, क्योंकि लाइसेंस का ट्रांसफर रोका गया है। जिस कलेक्टर ने लाइसेंस दिया है उसी ने रोका था कि इसको आप आगे लेट नहीं करेंगे। तो यदि आप ऐसा करते हैं तो विधि के निषिद्धता को अतिलंघित करते हैं, तो आप ऐसा भी नहीं कर पाएँगे। जो इसका अंतिम वाला खंड है वो कहता है कि निर्हरित हो, person legally disqualified to be transferee. हमने धारा सात पढ़ी थी, धारा सात कहती है कि अंतरक कौन कौन व्यक्ति हो सकता है। धारा छह का जो ये खंड है, खंड एच का जो तीसरा पार्ट है, वो कहता है कि जिस व्यक्ति को अंतरिति होने से रोका गया है उसके पक्ष में भी आप अंतरण नहीं कर सकते हैं, उसको भी प्रॉपर्टी आप एलिनेट नहीं कर सकते। तो एक ही धारा हमें मिलती है, धारा 136। धारा 136 कहती है कि कोई अधिवक्ता, कोई वकील, कोई कोर्ट का अधिकारी जिसका भी न्यायालय से संबंध है वो एक्शनेबल क्लेम का अंतरिति नहीं हो सकता। एक ही रोक मिलती है, तो 136 के साथ इसको जरूर अटैच करें कि कहाँ पर अंतरिति होने से रोक लगाई गई है। तो ये रोक यहाँ पर लगती है कि जो व्यक्ति अंतरिति होने से डिस्क्वालीफाइड है उसको आप प्रॉपर्टी एलिनेट नहीं करेंगे। तो कहाँ पर बताया गया है कौन डिस्क्वालीफाइड है? तो 136 कहती है कि जज, वकील, कोर्ट के कर्मचारी ये किस प्रॉपर्टी के संबंध में, एक्शनेबल क्लेम के संबंध में अंतरिति नहीं है, इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। जो अगला खंड है वो बात करता है कि कुछ व्यक्तियों के पास राइट है, उन राइट्स को कहता है कि आगे एलिनेट नहीं कर पाएँगे। तो तीन तरह के राइट्स की वो बात करता है। ये लोकनीति पर आधारित है कि भूमि स्वामी और जो काश्तकार है उनके बीच विवाद ना हो, इसीलिए ये खंड बनाया गया कि यदि मान लीजिए कि किसी टेनेंट को, किसी किराएदार को आपने एक उपभोग का अधिकार दिया और जिस व्यक्ति को आपने उपभोग का अधिकार दिया उसको आपने ये अधिकार नहीं दिया कि तुम अपने इस उपभोग के अधिकार को आगे एलिनेट कर पाओ, मतलब उसके पास कैसा है, अधिभोग का अधिकार अनंतरणीय है। उसके पास किसी अभिधारी है, कोई किराएदार है, उसके पास उपभोग का अधिकार तो है लेकिन उसका उपभोग का अधिकार अंतरण योग्य नहीं है। तो ऐसा अभिधारी अब अपने इस अधिभोग के अधिकार को अंतरित नहीं कर सकता।
जिस किराएदार है, किराएदार के पास एक मकान के अधिभोग का अधिकार है, लेकिन मकान मालिक ने कहा कि तुम अपने इस अधिकार को किसी को अंतरित नहीं करोगे, मतलब उसके पास अनंतरणीय अधिभोग का अधिकार है, तो वो आगे एलिनेट नहीं कर सकता है। एक किसान है, किसान ने एक जमीन पर कृषि कर रहा है वो, और उस जमीन पर रेवेन्यू बकाया हो गया, तो भी कहा गया कि ऐसा कृषक जिसकी संपदा के लिए राजस्व देने में व्यतिक्रम हुआ है, वो जमीन में अपने होल्डिंग के राइट को आगे एलिनेट नहीं कर सकता। कोई भी किसान है जिसको एक होल्डिंग पर दी गई है जमीन, और उस जमीन पर जो रेवेन्यू होता था उस रेवेन्यू के देने में आपने व्यतिक्रम कर दिया, डिफॉल्ट कर दिया, तो अब किसान से कहा जा रहा है कि तुम अपने होल्डिंग के राइट को किसी को एलिनेट नहीं कर सकते हो। इसी तरह एक प्रतिपाल अधिकरण के प्रबंध के अधीन कोई संपदा का पट्टेदार है, तो उससे भी कहा गया कि आप भी अपने इस अधिकार को आगे अंतरित नहीं कर सकते। तो ये धारा छह के प्रावधान थे जो अंतरण पर रोक की बात करते हैं। तो चार तरह से रोक है, हिंदू ला रोक लगाती है, मुस्लिम ला लगाती है, कुछ local land local land law है वो रोक लगाते हैं, और धारा छह भी रोक लगाती है। तो ये रोक कहाँ कहाँ है जब आप बताएं तो सिर्फ सिक्स ना बताएं, हिंदू ला भी बात करें, मुस्लिम ला भी बात करें, लोकल लैंड्स ला की भी बात करें, और धारा छह भी बताएं। धारा छह के एस्पेक्ट्स भी बताएं कि जो पहले खंड है ए से लेके <coughs> जी तक के, वो प्रॉपर्टी को टारगेट करते हैं, जो खंड एच है वो सरकमस्टेंसेस को टारगेट करता है, और जो तीसरा खंड है वो किसको टारगेट करता है, जिनके ऊपर दायित्व कुछ ना कुछ आ गया, जिनके ऊपर दायित्व है, पब्लिक पॉलिसी पर आधारित है जो अगला खंड है। तो ये खंड आई जो आपका पब्लिक पॉलिसी पर आधारित है। अभिधारी को जिसके पास अनंतरणीय अधिकार, उससे कहता है कि तुम इसको आगे मत बेचना। कृषक जो रेवेन्यू पे करने में डिफॉल्टर है उसको कहता है कि तुम अपनी जमीन अब किसी को मत बेचना, तुम अपना होल्डिंग का राइट है वो मत बेचना। और प्रतिपाल अधिकरण का पट्टेदार है उसके ऊपर भी बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन है कि तुम भी मत बेचना। तो ये अलग अलग तरह से अलग अलग व्यू को रखकर रोक लगाई गई है। सामान्य नियम यह है कि हर तरह की प्रॉपर्टी अंतरण किया जा सकता है। ये प्रॉपर्टी का मूल नेचर है कि वो एलिनेट होना चाहती है। नित्यानंद सर।
कुछ लोगों के प्रश्न है सर, अगर आप अनुमति
हाँ सर, थोड़ा समय ज्यादा हो गया है तो।
दो प्रश्न है चरण सिंह जी और सुगर सिंह जी के।
जी।
सर जो इसमें भावी भरण पोषण का अधिकार है।